नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ज्ञान पे। तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि यहाँ पर कोटा विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा ने 2022 एग्जाम का आपका टाइम टेबल यहाँ पर जारी कर दिया है। जैसे यहाँ पर आपका टाइम टेबल जारी हुआ तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को यहाँ पर कंपलसरी सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ डाउट थे, तो उससे हम यहाँ पर इस वीडियो में आपके यहाँ पर डाउट क्लियर करने वाले। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल स्टडी ज्ञान को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको हमेशा कोटा यूनिवर्सिटी से related information time to time आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। और अगर अभी तक आपने यहाँ पर एग्जाम पैटर्न नहीं समझा, जैसे कि आप सबको पता है कि यहाँ पर आपके 2022 एग्जाम में आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो 50% यहाँ पर कर दिया गया है। अगर आपको नहीं पता है कि 50% एग्जाम पैटर्न होता क्या है, इसमें क्वेश्चन किस प्रकार अटैम्प्ट करने होते हैं, तो इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना रखा है। उसके बाद आपके यहाँ पर सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को भी आप जरूर देख लीजिएगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पर कंपलसरी सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो जैसा कि हम बताना चाहते हैं कि केवल इस साल आपको कंपलसरी सब्जेक्ट जो देना है वो केवल फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को यहाँ पर कंपलसरी सब्जेक्ट के पेपर देने हैं। अगर हम बात करें सेकेंड ईयर के, जो इस साल सेकेंड ईयर का पेपर दे रहे हैं उनको यहाँ पर फर्स्ट ईयर का जो अब उनका रिजल्ट आया था पिछले साल 2021 में, तो उन्हें यहाँ पर कंपलसरी सब्जेक्ट में पास कर दिया गया था। उन्हें उनकी जो मार्कशीट में उसमें कंपलसरी सब्जेक्ट के जो नंबर है वो भी आपके ऐड कर दिए गए थे। और अगर हम बात करें फाइनल ईयर स्टूडेंट्स की, तो उनके भी जो यहाँ पर सेकेंड ईयर, जब वो सेकेंड ईयर में थे तो उसमें जब उनकी मार्कशीट आई थी तो उसमें भी उनके जो नंबर है वो ऐड कर दिए गए थे कंपलसरी सब्जेक्ट की। तो इस साल जो आपके 2022 में जो स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर में है, चाहे वो BA फर्स्ट ईयर में हो, चाहे BCom फर्स्ट ईयर में, चाहे आपके BSc फर्स्ट ईयर में, इन तीनों ईयर के जो फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स है उनको यहाँ पर जो कंपलसरी सब्जेक्ट देने होंगे। कंपलसरी सब्जेक्ट आपके चार होते हैं, एक तो हिंदी इंग्लिश होते हैं आपके, ठीक है, जनरल हिंदी जनरल इंग्लिश होता है, एक इन्वायरमेंट होता है और एक आपके कंप्यूटर होता है। तो ये चार पेपर आपके यहाँ पर होने वाले कंपलसरी। और अगर हम बात करें कि यहाँ पर एक दिन में आपके यहाँ पर दो पेपर होंगे, अगर एक दिन में जैसे कि आपके एक दिन तो होगा आपका जनरल हिंदी और इंग्लिश का एक दिन में हो जाएगा आपका, और अगले दिन ही आपका यहाँ पर इन्वायरमेंट और कंप्यूटर का पेपर यहाँ पर होने वाला है। अभी हम टाइम टेबल के थ्रू बताते हैं कि यहाँ पर बीए वालों का कब पेपर होगा, यहाँ पर BCom वालों का कब और BSc वालों का यहाँ पर कब पेपर होने वाला है। और आपको यहाँ पर एक दिन में दो पेपर यहाँ पर किस आधार पर होगा ये वो भी हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप टाइम टेबल देख सकते हैं। सबसे पहले हम बीए के टाइम टेबल पे बात करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर बीकॉम और बीएससी के टाइम टेबल पे बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको जब पिछले वाले वीडियो में बता ही दिया था कि जो आपका एग्जाम पैटर्न है वो 50% यहाँ पर रहने वाला है। 50% में क्वेश्चन किस प्रकार से अटैम्प्ट किए जाते हैं, होता क्या है, उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपके पेपर स्टार्ट हो रहे हैं वो तो आपके हो रहे हैं यहाँ पर 27 जून 2022 से यहाँ पर आपके पेपर स्टार्ट हो रहे हैं। समय आपका 9 से 10:30 यहाँ पर होने वाला है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि आपके जो मेन सब्जेक्ट है वो यहाँ पर आपके कब से यहाँ पर स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। और जिनके भी ये सब्जेक्ट है यहाँ पर टेक्सटाइल आएंगे तो वो उनके यहाँ पर 27 जून से यहाँ पर आपके पेपर स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर पूरा टाइम टेबल देख सकते हैं। और यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ पर ये दिक्कत है कि सर यहाँ पर ये ए टू एम क्या है, एन टू जेड क्या है, तो ये आपके जो आपके जो नाम है उसका ये अक्षर है। जैसे कि अगर आपका नाम ए से लेकर एम के बीच में यहाँ पर आता है, आपका जो फर्स्ट लेटर रहता है आपके नाम का, तो उन स्टूडेंट्स को यहाँ पर इस इतनी बजे यहाँ पर पेपर देना होगा। और अगर हम बात करें एन टू जेड वाले जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर, जिनके अल्फ़ाबेट में एन टू जेड तक ये नाम है, उनको यहाँ पर तीन से साढ़े चार बजे के बीच में यहाँ पर पेपर देना होगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये किसके लिए यहाँ पर नॉन कॉलेज यानी प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी ए टू एम है, यहाँ पर एन टू जेड है, तो यहाँ पर आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का पेपर होगा, जो कि किसका होगा यहाँ पर नॉन कॉलेज ये स्टूडेंट्स का, यहाँ पर यहाँ पर ये प्राइवेट स्टूडेंट्स का होगा, ठीक है। एक का होगा यहाँ पर बारह से एक डेढ़ बजे तक के, और एन टू जेड वालों का होगा यहाँ पर तीन से साढ़े चार। जैसे यहाँ पर आपके अभी एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए, जैसे आपके अभी जारी किए जाएंगे, अभी तो आपके यहाँ पर first year second year students के एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए, जैसे जारी किए जाएंगे तो उसमें भी आप देख सकते हैं आपके कौन सी तारीख को पेपर होगा, कितनी बजे पेपर होगा, वो सारा आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड में अच्छी तरह से यहाँ पर आ जाएगा, जिसके बाद आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पर I hope आपके यहाँ पर डाउट सारे क्लियर हो गए होंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे और जाते हैं जिसमें देखने की बात तो यहाँ पर रेगुलर जो स्टूडेंट्स है उनके तो केवल एक ही शिफ्ट में यहाँ पर पेपर होगा। अगर आप यहाँ पर पूरा देख सकते हैं, यहाँ पर जो ए टू एम है, एन टू जेड, यहाँ पर जो अल्फ़ाबेट है वो केवल यहाँ पर प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जितना मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ, तो ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपके इससे रिलेटेड भी आपके डाउट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर हम कपल कंपलसरी सब्जेक्ट की, जो कि हमारा यहाँ पर मेन यहाँ पर टॉपिक है आज का। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका मेन है पेपर आपका वो कब है, यहाँ पर आठ अगस्त दो हज़ार बाईस को जो आपका कंपलसरी एग्जाम होंगे। जैसे ये लास्ट में आपका कंपलसरी एग्जाम होने वाले, जैसे आपके सारे मेन पेपर हो जाएंगे, तो यहाँ पर आपका जो होने वाला है कंपलसरी एग्जाम वो होगा आपका आठ अगस्त दो हज़ार बाईस को यहाँ पर होने वाला है। समय आपका नौ से साढ़े दस होने वाला है यहाँ पर, केवल रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो रेगुलर और एक्स स्टूडेंट्स है यहाँ पर, रेगुलर और एक्स स्टूडेंट्स का जो पहला पहले दिन ही पेपर होगा उनका यहाँ पर नौ से साढ़े दस के बीच में, ठीक है। और फिर यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं यहाँ पर फिर बारह से डेढ़ बजे के बीच में यहाँ पर नॉन कॉलेज यानी आपके यहाँ पर जो प्राइवेट स्टूडेंट्स है उनका यहाँ पर होगा। और यहाँ पर भी आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपके वही सिस्टम में ए टू एम यहाँ पर भी अल्फ़ाबेट दे रखे हैं आपको, और एन टू जेड वालों का यहाँ पर तीन से लेकर साढ़े चार बजे यहाँ पर आपका पेपर होगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो पहले दिन यहाँ पर जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश का यहाँ पर पेपर होने वाला है, यानी आपको डेढ़ घंटे में यहाँ पर दो पेपर करने होंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पर डेढ़ घंटे में आपको दो कंपलसरी पेपर करने होंगे, एक तो हिंदी वाला और आपका एक यहाँ पर इंग्लिश वाला, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये लगभग आपके नब्बे मिनट के दो पेपर होने वाले।
जिसमें आपको पैंतालीस पैंतालीस मिनट सेपरेट एक पेपर में दिया जाएगा, यानी हिंदी के लिए आपको पैंतालीस मिनट, ठीक है, और यहाँ पर इंग्लिश के लिए पैंतालीस मिनट। तो ये दोनों मिला के आपके यहाँ पर डेढ़ घंटे का ये पेपर होने वाला है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। यानी जैसे पहले आपके पैंतालीस मिनट में हिंदी का पेपर लिया जाएगा, फिर आपके पैंतालीस मिनट में इंग्लिश का पेपर होने वाला है, ठीक है। और ये आपकी इसके मार्क्स की बात करें तो ये दोनों ही आपके पचास पचास नंबर के आपके होने वाले हैं, लगभग आपके पचास पचास नंबर के आपके पेपर होंगे। ये सभी स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहा हूँ। यहाँ पर अगर बीकॉम स्टूडेंट्स है तो उनके लिए भी यही नियम लागू है, बीएससी स्टूडेंट्स है तो उनके लिए भी यही नियम है कि जो उनके एक ही दिन में यहाँ पर दो पेपर होने वाले हैं और पचास पचास नंबर के यहाँ पर दोनों पेपर होंगे। अभी हम यहाँ पर बीकॉम और बीएससी की भी बात करेंगे यहाँ पर, क्योंकि उनकी जो डेट है वो यहाँ पर थोड़ी सी अलग है। जैसे कि हम बात करें बीए वाले स्टूडेंट्स तो उनके आठ अगस्त को यहाँ पर होने वाला है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। I hope आप ये तो समझ ही गए होंगे यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर आपके एक ही दिन में यहाँ पर दो पेपर होने वाले हैं। उसके बाद हम यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर आठ के बाद एक दिन का गैप आएगा आपके, और दस तारीख यानी, ठीक है, दस तारीख को यहाँ पर नौ से साढ़े दस के बीच में यहाँ पर कंप्यूटर एप्लीकेशन और इन्वायरमेंट स्टडीज़, ठीक है, इसके यहाँ पर आपके ये पेपर होने वाले हैं। यहाँ पर रेगुलर और एक्स स्टूडेंट्स के कंपलसरी एग्जाम होने वाला है। एक ही डेढ़, इसमें भी आपको डेढ़ घंटे में यहाँ पर आपकी ये दो पेपर होंगे। और इसी दिन यहाँ पर जो हम बात करें यहाँ पर नॉन कॉलेज स्टूडेंट्स यानी प्राइवेट स्टूडेंट्स है, उनके बारह से डेढ़ बजे के बीच में होंगे आपके यही दोनों पेपर। ए तो यहाँ पर आप अल्फ़ाबेट देख सकते हैं, ए टू एम यहाँ पर जिनके भी है आपके नेम में, और यहाँ पर तीन से साढ़े चार होगा यहाँ पर एन टू जेड नेम वाले स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। यहाँ पर आप दो पेपर दे सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपकी कंपलसरी से रिलेटेड जितने भी डाउट है आपके यहाँ पर क्लियर हो चुके होंगे। तब भी आपके कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। अब तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बीएससी फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के लिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे जो आपके मेन एग्जाम है वो आपके यहाँ पर शुरू होने रहे हैं आपके सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस से यहाँ पर आपके जो पेपर है फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के वहाँ पर स्टार्ट होने जा रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप अपने सब्जेक्ट के अनुसार अपने पेपर सभी देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर कंपलसरी एग्जाम के ऊपर, जो कि आज का हमारा यहाँ टॉपिक है। यहाँ पर जो कंपलसरी एग्जाम है, जितने भी आपके मेन एग्जाम हो जाएंगे उसके लास्ट में आपके यहाँ पर आपके कंपलसरी एग्जाम होने वाले, तो आपका कंपलसरी एग्जाम है वो यहाँ पर होगा आपका पाँच अगस्त दो हज़ार बाईस का। आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स का होगा यहाँ पर आठ अगस्त को, और यहाँ पर बीएससी स्टूडेंट्स है यानी साइंस वाले स्टूडेंट्स है उनका यहाँ पर पेपर होने वाला है फ्राइडे पाँच अगस्त दो हज़ार बाईस को होने वाला है। समय आपका नौ से साढ़े दस यहाँ पर होने वाला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसमें हम बता दें कि इसमें प्राइवेट हो चाहे आपके नॉन कॉलेज स्टूडेंट्स हो, ठीक है, नॉन कॉलेज प्राइवेट एक ही होता है, ठीक है, और साथ में आपके रेगुलर स्टूडेंट्स हो, इन सब का आपके एक ही टाइम पर होने वाले हैं नौ से साढ़े दस। अगर आपने बीए में देखा था तो उसमें तो आपके अल्फ़ाबेट अलग थे, अलग अलग टाइमिंग हो रही थी, लेकिन अगर हम बात करें बीएससी में तो यहाँ पर एक ही समय पर यहाँ पर प्राइवेट स्टूडेंट्स का भी होगा और रेगुलर स्टूडेंट्स का भी और एक्स स्टूडेंट्स का भी यहाँ पर एक ही समय पर यहाँ पर आपका होगा। जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश का देख सकते हैं आपका डेढ़ घंटे में यहाँ पर आपके दोनों पेपर होंगे, पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो पेपर होने वाले हैं और पचास पचास नंबर के आपकी ये क्वेश्चन पेपर यहाँ पर आपके होने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सैटरडे छः अगस्त को यहाँ पर आपका पेपर होगा नौ से साढ़े दस के बीच में होगा ये आपका पेपर।
कंप्यूटर एप्लीकेशन का और साथ में इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का, ठीक है। ये आपका होगा छः तारीख को, अगले दिन ही होगा, इसमें आपको गैप नहीं दिया गया है। एक तो पाँच तारीख को होगा और एक छः तारीख को होगा। समय आपका नौ से साढ़े दस यहाँ पर रहने वाला है और डेढ़ घंटे में यहाँ पर आपके ये दो पेपर होंगे, ठीक है। तब भी अगर आपके कोई कंपलसरी से रिलेटेड हो या और भी कोई डाउट हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम यहाँ लास्ट में यहाँ पर बीकॉम स्टूडेंट्स की। तो आप इसे तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बीकॉम का यहाँ पर टाइम टेबल है फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स का। तो यहाँ पर भी जो आपकी पेपर है कंपलसरी एग्जाम वो यहाँ पर आपका पाँच अगस्त को होने वाला है और एक आपके छः अगस्त को यहाँ पर आपका जो कंपलसरी एग्जाम होने वाला है वही सेम जैसे बीएससी में था वैसे ही यहाँ पर बीकॉम स्टूडेंट्स का भी होने वाला है। उनका समय नौ से साढ़े दस होने वाला है। इसी में आपका रेगुलर और प्राइवेट दोनों स्टूडेंट्स का आपके एक ही समय पर होने वाला है। यहाँ पर पहले दिन आपका जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश का होगा और नेक्स्ट दिन आपका बिना गैप के छः तारीख को यहाँ पर आपका छः अगस्त को नौ से साढ़े दस के बीच में यहाँ पर आपके दो पेपर कंप्यूटर एप्लीकेशन और इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का यहाँ पर आपके होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो आपके जो मैंने शुरुआत में बता ही दिया था कि जो आपके मेन एग्जाम है वो आपके भी यहाँ पर सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस से यहाँ पर स्टार्ट होने जा रहे हैं और आपका भी जो एग्जाम पैटर्न है वो यहाँ पर फिफ्टी परसेंट है। अगर आपको फिफ्टी परसेंट एग्जाम पैटर्न समझना है तो इसके ऊपर मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उसे उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। वो वीडियो देखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद क्या आपको यहाँ पर एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड कोई आपके डाउट नहीं रहने वाला नहीं है। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तब भी आपके कोई डाउट, कोई क्वेश्चंस, कोई क्यूरीज रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना दूंगा या आपको कमेंट बॉक्स में आंसर दे दूंगा। और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल स्टडी ज्ञान को सब्सक्राइब करना ना भूले और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना भी ना भूले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।